जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है यूहन्ना की पुस्तक, उसका दूसरा अध्याय और उसका चौबीसवां और पच्चीसवां वचन। वचन कहता है, परंतु जहाँ तक यीशु का संबंध था उसने अपने आप को उनके भरोसे पर नहीं छोड़ा, क्योंकि वो सब कुछ जानता था। पच्चीसवां वचन कहता है, अतः उसने इस बात की आवश्यकता नहीं थी कि कोई व्यक्ति किसी मनुष्य के संबंध में साक्षी दे, क्योंकि वो स्वयं जानता था कि मनुष्य के मन में क्या है। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तू सर्वत्र जानता है परमेश्वर। यस लॉर्ड। यीशु मसीह ने जब सेविकाई शुरू की और जब यीशु मसीह धरती पर थे मनुष्य के पुत्र के रूप में, यीशु मसीह ने अद्भुत चमत्कार किए, अद्भुत चिन्ह किए, अद्भुत लोगों को आशीष दिए, उनकी हर ज़रूरतों को पूरा किया, लेकिन किसी भी मनुष्य पर उन्होंने भरोसा नहीं किया, किसी मनुष्य का सहारा लेने की उन्होंने कोशिश नहीं की। हालेलुया। उन्होंने हर की सेवा की, वो सेवा करने के लिए आए थे और उन्होंने सेवा की, उन्होंने सेवा नहीं करवाई। हालेलुया। लेकिन होता यह है कि जब हम कलीसिया में आते हैं तो हमारा स्वार्थ, हमारी लालच हमको कलीसिया में लेकर आती है। वो परमेश्वर का सामर्थ हमें खींच कर लाता है कि वो सामर्थ चंगाई देता है, सुख देता है, आशीष देता है। लेकिन मेरे दोस्तों, जब भी कोई भाई बहन कलीसिया में आता है अपने स्वार्थ और लालच के द्वारा, अपने ज़रूरतों के द्वारा, तो जब परमेश्वर का वो आशीष पाता है, कुछ लोग अपनी ज़रूरतों को पूरा होने के बावजूद वो जानते हैं कि परमेश्वर क्या है। जब वो यीशु मसीह के प्यार को जानते हैं, जब वो यीशु मसीह के त्याग को जानते हैं, जब वो यीशु मसीह, जब यीशु मसीह की योजनाओं को जानते हैं, तब यीशु मसीह का प्यार उन्हें बड़ा लगता है, तब यीशु मसीह का प्यार उन्हें, उन्हें अहम लगता है। अपनी ज़रूरतों से ज़्यादा वो यीशु मसीह के प्यार को महत्व देते हैं। अपनी आकांक्षाओं के से ज़्यादा वो यीशु मसीह के चरणों में यीशु मसीह के त्याग को महत्व देते हैं और तब वो कलीसिया में रहकर उसकी सेवा करते हैं। लेकिन कुछ लोग सिर्फ अपने महत्व के लिए, सिर्फ अपनी आकांक्षाओं के लिए, सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए जब आते हैं और जब उनकी ज़रूरतें पूरी हो जाती हैं, चाहे वो अंधा हो चाहे वो बहरा हो, अगर उसकी ज़रूरत पूरी हो जाती है और सिर्फ वो ज़रूरत के लिए ही आता है, तो वो कलीसिया से बाहर चला जाता है और कलीसिया से दूर चला जाता है और वो सिर्फ उसी में संतुष्ट हो जाता है कि उसे चंगाई मिल गई है। लेकिन दोस्तों, परमेश्वर चाहता है कि हम उसके मन को जानो जाने, इसीलिए वो हमारे सामने पहली बार चमत्कार दिखाता है और वो चमत्कार बड़ा होता है। जब जैसे हम कलीसिया में आते हैं, हमारी ज़रूरतें इमीडिएट पूरी होती है, हमारी चंगाई इसी समय पूरी हो जाती है, हमारे बंधनों से हमें उसी समय आज़ादी मिल जाती है, हमें उसी समय राहत मिलती है, हमें उसी समय शांति मिलती है, हमें उसी समय एक शक्ति का अनुभव होता है, हमें उसी समय एक प्यार का अनुभव होता है यीशु मसीह के द्वारा। वो इसी समय होता है क्योंकि परमेश्वर की शख्सियत में शिफा है, परमेश्वर के नाम में पवित्रता है और उसके नाम में चंगाई है, वो मुक्तिदाता है।
वो मुक्तिदाता है, वो सामर्थी है, वो सब कुछ होता है। लेकिन लेकिन अगर आपका स्वार्थ सिर्फ शरीर का है, आपका स्वार्थ सिर्फ नौकरी का है, अगर आपका स्वार्थ सिर्फ धंधे का है, अगर आपका स्वार्थ सिर्फ चंगाई का है, तो आपका स्वार्थ आपको बाहर ले जाता है और परमेश्वर से दूर कर देता है। इसलिए यहाँ पर कहता है कि वो मनुष्य के मन को जानता है, इसीलिए यीशु मसीह ने किसी पर भरोसा नहीं किया, किसी पर, किसी पर सेविकाई उसने की, सबको चंगा किया, सबको आशीष दी, सबको अनुग्रह से भर दिया, लेकिन उसने किसी पर भरोसा नहीं किया। हालेलुया। क्योंकि वो जानता है मनुष्य के मन में क्या है। लेकिन दोस्तों, जब मनुष्य परमेश्वर के प्यार को देखता है, जब यीशु मसीह के प्यार को देखता है, वही तो चुना जाता है, वही चुना हुआ व्यक्ति है। अगर आप ये जानते हैं, अगर आप ये नहीं समझते हैं कि आप चुने हुए हैं, अगर आपके मन में परमेश्वर के लिए प्यार के लिए तड़प है, अगर आपके लिए परमेश्वर के मन में, मन में त्याग की तड़प है, अगर आपके यीशु मसीह के लिए आपके मन में तड़प है, बोझ है, आप उसके प्यार को समझ गए हैं, आप उसके त्याग को समझ गए हैं, आप उसकी योजनाओं को समझ गए हैं, तो अब आप समझ लीजिए कि आप चुने हुए हैं। परमेश्वर ने आपको चुन लिया है, क्योंकि अपने स्वार्थ से ज़्यादा आप अपने, अपने यीशु मसीह के प्यार को महत्व देते हैं, अपने धंधे से ज़्यादा परमेश्वर यीशु मसीह के, के प्यार को महत्व देते हैं, अपनी नौकरी से ज़्यादा आप यीशु मसीह के प्यार को महत्व देते हैं, उसके त्याग को महत्व देते हैं, उसकी योजनाओं को महत्व देते हैं। जिस दिन ऐसा होता है उस दिन आप समझिए कि परमेश्वर ने आपको चुन लिया है और आपकी बुद्धि खोली है। हालेलुया। नहीं तो आप संसार के हैं। इसलिए दोस्तों, बहुत ज़रूरी है कि हम अपने आप को जांचें, आंकें कि हम कौन सी स्थिति में खड़े हैं और हम इस काबिल बने कि परमेश्वर हम पर भरोसा करे, हमें, हम इस काबिल बने कि प्रभु यीशु हम पर भरोसा करे और हम उसके योग्य बनकर दिखाएं और उसको बताएं कि हमें सिर्फ शरीर, हम सिर्फ स्वार्थ के लिए नहीं आए हैं। हम भले ही अपने स्वार्थ के लिए कलीसिया आए थे, हम भले ही अपने स्वार्थ के साथ तेरे पास आए थे, लेकिन आज हम जान चुके हैं कि तू मसीहा है, तू हमारे स्वार्थ से, तू हमारी चंगाई से, तू हमारी ज़रूरतों से कहीं ऊंचा है। और जब हमने तुझे पा लिया है तो चाहे हमें नौकरी मिले या ना मिले, चाहे हमारा धंधा चले या ना चले, चाहे हमारी चंगाई हो या ना हो, लेकिन तू उन सबसे ऊपर है और तू उन सबसे प्रिय है। इसलिए हम तेरे चरणों में तेरे निकट आते हैं और सर्वोपरि तू हमारे जीवन में है, इसलिए हम तुझे नतमस्तक करते हैं। आइए दोस्तों, हम प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, तेरे चरणों में समर्पित करते हैं अपने आप को और परमेश्वर धन्यवाद देते हैं कि परमेश्वर हम आए, हम आए तेरे करीब और तेरा आशीष पाया, सुख पाया, चंगाई पाई और तुझे जाना। तू एक मसीहा के रूप में हमें मिला, तू एक परमेश्वर के रूप में मिला, तू एक पिता के रूप में हमें मिला। धन्यवाद देते पिता परमेश्वर। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए सुख और शांति और चंगाई मांगते। धन्यवाद। प्रार्थना आपने सुनने को कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन।